हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब। तो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने Samsung Galaxy S9 Plus को रूट कर सकते हो। तो गाइस मेथड थोड़ा सा ट्रिकी हो सकता है, लेकिन अगर आप स्टेप बाय स्टेप मेरी वीडियो को फॉलो करें तो आप बड़ी आसानी के साथ अपने स्मार्टफोन को रूट कर सकते हो android 10 version के अंदर। जैसा कि अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास फ़ोन के अंदर android 10 version है और मॉडल भी आप चेक कर सकते हैं Samsung Galaxy S9 Plus है। तो सबसे पहले आपको कुछ चीज़ें नोट करनी पड़ेंगी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर। सबसे पहले आप नोट कर लें अपने मोबाइल फ़ोन का मॉडल नंबर। जैसा कि आप देख सकते हैं G965F, तो ये है मोबाइल फ़ोन का मॉडल नंबर। आपका एफ डी भी हो सकता है, एफ एन भी हो सकता है, एफ़ की जगह कोई भी वर्ड आ सकता है, तो वो आपने नोट कर लेना है। मॉडल नंबर को नोट करने के बाद सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में चले जाएंगे, यहाँ पे होगा बेस बैंड version. तो ये बेस बैंड version आपने नोट कर लेना है। इसमें कौन सी चीज़ आपने नोट करनी है, जैसे कि आप देख सकते हैं base band version G965F X X S nine. S nine की जगह आपके यू नाइन भी हो सकता है। तो ये नाइन का मतलब ये है कि ये बाइनरी नाइन है, तो नाइन से नीचे नंबर भी हो सकता है, आपका डिफरेंट हो सकता है। तो गाइज़ यहाँ पे एक चीज़ का आपने ख्याल रखना है कि आपने देख लेना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में एस नाइन या यू नाइन आता है, या फिर एस एट आता है, एस सेवन आता है, एस फाइव आता है, यू फाइव आता है, कोई भी नंबर आता है जो नाइन के नीचे है तो ही आप इस मेथड को अप्लाई कीजिए, वरना मत कीजिए, ठीक है। तो, तो ये करने से क्या होगा कि अब आपका फॉर एग्ज़ाम्पल एस एट है, तो अगर आप ये मेथड अप्लाई करते हो अपने स्मार्टफोन के ऊपर तो आपकी जो बाइनरी होगी वो खुद ही अपडेट हो जाएगी, नाइन पे चली जाएगी। या फिर आपका यू फाइव शो हो रहा है तो फिर अगर आप इस मेथड को अप्लाई करते हो तो ख़ुद ही आपकी बाइनरी अपडेट होके नाइन पे हो जाएगी। तो बाइनरी जो है वो अपडेट हो सकती है, डाउनग्रेड नहीं हो सकती। आप ये जैसे ही फ्लैश फाइल इस्तेमाल करेंगे जो मैं आपको प्रोवाइड करूँगा, उससे ये वाला सेम एग्जैक्ट आपका बेस बैंड version आ जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें आपने नोट कर लेनी है, ठीक है। तो इसके बाद आपने क्या करना है, अपने मोबाइल फ़ोन को वाईफाई के साथ कनेक्ट करना है। वाईफाई के साथ कनेक्ट करने के बाद बैक आ जाएं, नीचे आ जाएं, अबाउट में सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में जाएं, बुलेट नंबर को पाँच बार तेज़ी तेज़ी से टैप करें, बैक आ जाएं, फिर से बैक आएं, नीचे देखेंगे एक और ऑप्शन आया होगा डेवलपर ऑप्शन, इसके ऊपर चले जाएं, ओ ई एम अनलॉकिंग को ऑन कर लें, यू एस बी डिबगिंग को भी ऑन कर लें। ये दोनों चीज़ें आपने ऑन कर लेनी है। तो ये दोनों चीज़ें ऑन करने के बाद बैक आ जाएं, तो मोबाइल फ़ोन को अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट कर लें। तो अब आप अपने लैपटॉप में आ जाएं। तो गाइज़ डिस्क्रिप्शन में मैंने आ, तीन लिंक्स दी होंगी, एक मजिस्क का ए पी के, एक ये फ्लैश फाइल और एक ओडिन, ठीक है। तो जैसे ही आप अपनी फ्लैश फाइल को एक्सट्रैक्ट करोगे तो इसमें ये फ़ोल्डर निकलेगा, इसके अंदर ये सारी फाइल्स होंगी। ये जो विनरार की फ़ाइल होगी इसको एक्सट्रैक्ट करना है, ये फ़ोल्डर निकलेगा। इसके अंदर आपको ये चार फाइल्स मिलेंगी, पांच फाइल, ठीक है। ये पांच फाइल्स मिलेंगी जिसमें जो ए पी की फ़ाइल होगी, ए पी की, इसको आपने कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपने जाना है अपने मोबाइल फ़ोन में, मोबाइल फ़ोन को ओपन कर लेना है और डाउनलोड्स वाले फ़ोल्डर में जाकर इसको पेस्ट कर लेना है। तो अब ये फ़ाइल जो है ये आपके मोबाइल फ़ोन में कॉपी हो रही है। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगी, तो तब तक के लिए मैं वीडियो को स्किप कर देता हूँ। तो गाइस जैसे ही ये फ़ाइल कॉपी हो जाएगी आपने वापस आना है। तो ये जो मजिस्क का ऐप होगा इसको आपने कॉपी कर लेना है, मजिस्क ए पी के, इसको कॉपी करके आपने वापस चले जाना है अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर और डाउनलोड्स में ही जाकर इसे पेस्ट कर देना है। तो ये दोनों फाइल ट्रांसफ़र हो गई। तो अब आपने क्या करना है, मोबाइल फ़ोन में जाना है माई फाइल्स में। तो यहाँ पे ये मजिस्क आ जाएगा। अगर आपको नहीं मिलता तो आप इंटरनल स्टोरेज में जाएं, डाउनलोड्स में चले जाएं, ये आ गया मजिस्क। इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन कर लें तो ये इस तरह से आ जाएगा। आपने इंस्टॉल के ऊपर टैप करना है, इंस्टॉल पे जाना है, सेलेक्ट एंड पैच है फाइल के ऊपर टैप करना है और अलाउ कर देना है। तो ये थ्री डॉट्स होंगे, इसके ऊपर जाएं और डाउनलोड्स में चले जाएं, ठीक है। ये आ गई फ़ाइल। ये जो एपी की फ़ाइल आई है इसको आपने यहाँ पे टैप करना है और ऊपर से स्लाइड करके देखेंगे तो ये मजिस्क जो है ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया है। तो ये छः एम बी का है, इसको होने देते हैं। तो गाइस जैसे ही ये कंप्लीट हो जाएगा आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं ये फ्लैशिंग स्टार्ट हो गई है। तो ये दो से तीन मिनट लगेंगे इसको कंप्लीट होने में, तो तब तक के लिए मैं वीडियो को स्किप कर देता हूँ। तो जैसे ही ये कंप्लीट हो जाएगा इसको सेव कर लेना है और बैक आ जाना है। तो मोबाइल को कनेक्ट कर लें लैपटॉप के साथ। तो अब आप लैपटॉप में आ जाएं, मोबाइल फ़ोन में चले जाएं, तो डाउनलोड्स में ही चले जाएं। तो इसने हमें एक और नई फ़ाइल बनाकर दे दी, मजिस्क पैच्ड। तो ये फ़ाइल जो है इसको आपने कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद इसको अपने लैपटॉप में सेव कर लेना है। मैं यहाँ पर सेव कर देता हूँ इस फोल्डर में। तो ये फ़ाइल अब कॉपी हो रही है, इसको थोड़ा टाइम लगेगा, तब तक मैं वीडियो को स्किप कर देता हूँ। तो ये जैसे ही फ़ाइल आपकी कॉपी हो जाएगी तो मोबाइल फ़ोन को डिस्कनेक्ट कर लें और पावर ऑफ कर दें।
पावर ऑफ करने के बाद आपने वॉल्यूम डाउन, बिक्सबी की और पावर बटन, तीनों बटन एक साथ प्रेस करके रखने हैं, तो ये यहाँ पे आ जाएगा। वॉल्यूम अप को दबाना है, कंटिन्यू कर देना है और मोबाइल फ़ोन डाउनलोड मोड में चला जाएगा। तो फिर आपने क्या करना है, यूएसबी केबल को कनेक्ट कर लेना है। तो अब लैपटॉप में आ जाएं। लैपटॉप के अंदर जो मैंने ओडिन दिया था इसको ओपन करें। ओडिन का ये ऐप है, इसको ओपन कर लें, ओके कर दें। एपी में जाएं और जो पैच फाइल हमने बनाई थी एग्जैक्ट उसी लोकेशन पे चले जाएं। जैसे जो पैच फाइल अभी कॉपी की है हमने वहाँ से बनाकर मोबाइल फ़ोन से, उसको यहाँ से डबल क्लिक करें तो ये अटैच हो जाएगी, ठीक है। जैसे ही ये अटैच हो जाएगी आपने ऑप्शन में जाना है, ऑटो रिबूट को अनचेक कर देना है। ऑटो रिबूट को अनचेक करने के बाद स्टार्ट पे क्लिक कर दें। तो अब आप देख सकते हैं मोबाइल फ़ोन की जो फ्लैशिंग है वो स्टार्ट हो गई है। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा, तकरीबन तीन चार मिनट। तो तब तक के लिए मैं वीडियो को स्किप कर देता हूँ। तो गाइस जैसे ही फ्लैशिंग कंप्लीट हो जाएगी तो आपने क्या करना है, मोबाइल फ़ोन में थोड़ा एक छोटा सा कम्बो है वो लगाना है। आपने पावर बटन को प्रेस करना है, फिर वॉल्यूम डाउन बटन को और बिक्सबी की को, तीनों बटन्स को एक साथ प्रेस करके रखना है। जैसे ही मोबाइल फ़ोन ऑफ हो जाएगा तो एक बार तीनों बटन्स को छोड़ देना है और फिर वॉल्यूम अप और बिक्सबी की और पावर बटन तीनों को प्रेस करके रखना है। जैसे ही मोबाइल फ़ोन लोगो पे आएगा तो ये नीचे दोनों बटन छोड़ देने हैं, बिक्सबी की और पावर बटन, लेकिन वॉल्यूम अप बटन को नहीं छोड़ना। तो रेडी, तो ये यहाँ पे आ जाएगा। तो ये आ गया मोबाइल फ़ोन अब रिकवरी मोड में। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, वॉल्यूम डाउन के बटन से नीचे आना है और वाइप डाटा फैक्ट्री रीसेट के ऊपर जाकर पावर बटन को दबाकर ओके कर देना है। फिर नीचे आना है फैक्ट्री डाटा रीसेट के ऊपर और पावर बटन को दबाकर ओके कर देना है। तो ये मोबाइल फ़ोन अब आपका एक बार रीसेट हो गया है। तो अब रिबूट सिस्टम नाउ के ऊपर है तो पावर बटन को दबा के कंटिन्यू कर देते हैं। तो अब ये मोबाइल फ़ोन आपका पूरी तरह से रीसेट हो चुका है। तो इसको ऑन होने में तकरीबन पाँच मिनट लगेंगे। तो तब तक के लिए मैं वीडियो को स्किप कर देता हूँ। तो इस फ़ोन ने ऑन होने में तकरीबन दस मिनट लगाए हैं। तो आपका जल्दी भी हो सकता है, लेट भी हो सकता है। तो चलें फ़ोन ऑन होने के बाद इसकी सेटिंग कर लेते हैं।
सेटिंग करने के बाद आपने मोबाइल फ़ोन को वाईफाई के साथ कनेक्ट कर लेना है। वाईफाई के साथ कनेक्ट करने के बाद नीचे आ जाएं अबाउट में, सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में जाएंगे, बुलेट नंबर को पाँच बार तेज़ तेज़ से टैप करना है, फिर बैक आना है, फिर से बैक आना है, नीचे डेवलपर ऑप्शन में चले जाना है। ओ ई एम अनलॉकिंग को चेक कर लेना है, ऑन है। उसके बाद यू एस बी डिबगिंग इसको भी ऑन कर लें। अब मोबाइल फ़ोन को अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट कर लें। लैपटॉप में आ जाएं तो यहाँ पर जो मैंने मजिस्क का ए पी के दिया था इसको कॉपी करें, मोबाइल फ़ोन में चले जाएं, यहाँ पर पेस्ट कर दें। पेस्ट करने के बाद वापस आ जाएं मोबाइल फ़ोन के अंदर, तो जाएं यहाँ माई फाइल्स के अंदर, तो ये आ गया मजिस्क, इसको पकड़ के अब इंस्टॉल कर लें। ओपन करें तो इसको मैं फ़िलवक्त कैंसिल कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं मजिस्क जो है वो इंस्टॉल हो चुका है पूरी तरह। तो अब आपका मोबाइल फ़ोन रूट हो चुका है। तो मैं एक बार फिर से आपको श्योर करवा देता हूँ सेटिंग में जाकर अबाउट में। तो यहाँ पे देख सकते हैं गैलेक्सी S9 Plus है। सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में जाकर यहाँ पे आप android version भी चेक कर सकते हैं और यहाँ पे भी आप ये देख सकते हैं सारा कुछ। मैं आपको क्लोज़ करके दोबारा से दिखाता हूँ। मजिस्क, ये मजिस्क जो है ये इंस्टॉल है, ठीक है। तो गाइस ये था फिर हमारा आज का रूट का मेथड और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए चैनल को। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए ताकि मैं कोई भी नई वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो इसी के साथ हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तो अपना ख्याल रखिएगा।